ये फ्रेंस देखिए हम लच्छा प्यास बनाने जा रहे हैं तो इसमें अभी सबसे पहले हम लोग डालेंगे ब्लाक सॉल्ट इसको आपको स्वाद अनुसार डालना है अपना जितना कॉंटिटी प्यास को हमने यह तीन प्यास लिया था तो आधा चम्मत सॉल्ट डाला अब एक टीस्पून एमें चाट मसाला डालना है यह देखिए एक टीस्पून मैंने चाट मसाला डाला था तीन प्यास के लिए और उसके बाद यह रहा है कश्मीरी लाल मिर्च फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ क्योंकि अगर आप नॉर्मल मिर्ची का इस्तेमाल करेंगे तो यह काफी तीखा हो जाएगा उसके अदा आपको इसके इस तरीके से हाथों से मिक्स कर लेना है अच्छे से तकि मसाला इस पे यह कोट हो जाए एक ट्रिक में आपको और बताती हो प्लीज इसे आप खाने से पहले बनाये अगर इसे आप बहुत देर पहले बनाईए गा तो आपको जब गेस्ट को सर्फ करना है तो आप बनाए तो यह बिलकुल आपका रेस्टोरेंट स्टाइल अच्छा प्याज रेडी है यह देखिए कितना अच्छा लग रहा देखने में यह लुक आप भी बनाएए खाईए एंजॉई करिये और हमें जरूर बताइए कि हमारी रेसिपी आपने बनाई तो आपको कैसा लगा थाइंक यू एंड प्लीज सब्सक्राइब टूर चैनल